अस्सलामुअलैकुम friends, welcome to Fayeem vlogs. और आज की इस ब्लॉग्स में हम बात करने वाले हैं साथियों, अगर कोई bakra अचानक से चारा खाना छोड़ देता है, जुगाली बंद कर देता है और साथ में पेट में कब्ज बन जाती है या अफरा बन जाता है, तो ऐसी सिचुएशन में साथियों हमें क्या करना चाहिए, क्या फर्स्ट एड ऐड करनी चाहिए जिससे bakra ठीक हो जाए, चारा भी खाने लगे, जुगाली भी करने लगे और bakra ठीक हो जाए। और फर्स्ट एड के बाद भी ठीक नहीं होता है तो वहाँ पर हमें कौन कौन से इंजेक्शन लगाने चाहिए, आज की इस वीडियो में यही बताने वाला हूँ। वीडियो पर पहली बार आए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं।
साथियों, सबसे पहले हमें बकरे के फीवर का पता लगाना चाहिए। तो फीवर का पता आप कैसे लगाएंगे? शरीर शरीर गर्म होगा, कान की फलक ठंडी होंगी और पशु सुस्त होगा, जुगाली करना बंद कर देगा। तो इस तरह से सिम्टम्स आप चेक कर सकते हैं। और दूसरा है कि आपके पास इलेक्ट्रॉनिक थर्मामीटर है तो उसके माध्यम से आप पता करें तो और ज़्यादा बेहतर होगा। इलेक्ट्रॉनिक थर्मामीटर सब जगह मेडिकल पर अवेलेबल है। और बकरे का बुखार चेक करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक थर्मामीटर में साथियों बकरे का बुखार 102 नॉर्मल होता है। हल्का सा साथियों दो पॉइंट के करीब इसका टेम्परेचर बढ़ रहा है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इसमें आपने अगर बकरे का बुखार साथियों बढ़ रहा है 102 103 है तो उसमें आप एंटीबायोटिक लगाएं, एंटीपायरेटिक लगाएं तो ठीक हो जाएगा। लेकिन साथ में इसके पेट में अफरा भी हल्का सा बना हुआ, कब्जी बनी हुई है और ओनर का कहना है कि अभी तक हमने इसकी डिवॉर्मिंग भी नहीं की है। तो सबसे पहले साथियों आपने इसकी डिवॉर्मिंग करानी है। उसके बाद आपने जो ट्रीटमेंट करना है, फर्स्ट एड की मैं बात करूं तो एक टैबलेट आती है डिक्लोविन प्लस की, जिसमें साथियों डाइक्लोफेनेक पैरासीटामोल होता है। एक टैबलेट साथियों डाइक्लोफेनेक पैरासीटामोल की लें और एक टैबलेट आती है साथियों टेरामाइसिन की। अगर 50 किलो बॉडी वेट है बकरे में तो साथियों 50 किलो बॉडी वेट पर टेरामाइसिन की आधी गोली देनी है। अगर साथियों 30-35 किलो है तो साथियों उसमें टेरामाइसिन की थोड़ी कम गोली देनी है। तो दोनों साथियों गोलियों को मिला के टेरामाइसिन की और डिक्लोविन प्लस की दोनों टैबलेट आप ये दे दें और बकरे की तुरंत डिवॉर्मिंग कर दें। तो साथियों इन दवाओं को खाने से बकरे का फीवर है या बॉडी में कहीं भी हरारत है वो ठीक हो जाएगी और कब्ज की समस्या है साथियों तो डिवॉर्मिंग जो करोगे आप उससे भी पूर्ति हो जाएगी। तो यहाँ पर सबसे पहले हमने पहला इंजेक्शन लगाया साथियों इसको इंद्रोफ्लॉक्सासिन दो एम एल हमने इसको इंद्रोफ्लॉक्सासिन दिया है। और इंजेक्शन लगाने के बाद अच्छी तरह उसको पालपेट करा दें, मलवा दें, जो किसी प्रकार का दर्द या गांठ वगैरह ना बने बच्चे का। दूसरा इंजेक्शन साथियों जो हम देने वाले हैं, जो बकरे को लगाने वाले हैं, वो पेट से संबंधित, लीवर से संबंधित है, लीवर एक्सेट है। तो 0.5 एम एल हमने इसको एविल और प्लस 0.5 एम एल हमने इसको लीवर एक्सेट डाइल्यूट करके साथियों डीप इंटरमस्कुलर लगाना है। हल्का सा फीवर भी बना हुआ है तो एंटीबायोटिक के साथ साथियों हमें एंटीपायरेटिक भी लगाना है। तो मेलोनेक्स प्लस भी हमने इसको एक एम एल देने वाले हैं।
ये देख सकते हैं सभी इंजेक्शन हम लगाएंगे, तीन इंजेक्शन हम इनको लगाने वाले हैं। और स्पेसिफिक उसके बाद जो आपने करना है तो पाउडर आता है जो जनरली मैं सभी को बता देता हूँ, बताता रहता हूँ, भूख बढ़ाने के लिए और सिंपल indigestion के लिए बहुत ही अच्छा काम करता है। इसका नाम है डीपी स्ट्रॉन्ग। हर जगह पंद्रह ग्राम का साथियों अवेलेबल है। उसके जगह अगर वो नहीं मिलता है तो आप रूचा मैक्स भी ले सकते हैं। जो और बहुत से भी साथियों पाउडर आते हैं रूमिनेट्स के लिए, तो एक चम्मच साथियों आपने डीपी स्ट्रॉन्ग हो चाहे रूचा मैक्स हो, एक चम्मच गुनगुने पानी में घोलकर बकरे को सुबह, दोपहर, शाम तीन बार बकरे को दे दें तो साथियों एक ही डोज में खुल जाएगा। अगर आप इंजेक्शन भी नहीं लगाना चाहते हैं तो जो मैंने एंटीबायोटिक टैबलेट बताई है और बुखार के लिए टैबलेट बताई है, उसे खिलाने के बाद आप ये पाउडर भी आप दे देंगे तब भी आपका bakra ठीक हो जाएगा। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।